कि है गाइस गुड मोर्निंग वालकम बैक टुड चैनल तो दोस्तों आज मैं आप सबको बता दो कि मैं आज अपना होम तूर भी कराने वाला हूं और साथ में उस दिन हो जाए जाके क्या कुछ लेकर आये थे वो सब भी मैं आप सबको दिखाने वाला हूं तो सबसे पहले त दिखा देता हूं तो आप सब देख सकते हो यहाँ पर मैंने लाके ऐसे रख दी तो मुझे यह बेकरान तो यही है मैंने फेले वीडियो में भी दिखा देते हैं आप सबको मुझे टेबल और देस चाहिए थे तो आप फाइनली मिल चुका हूं अब इस में ना कुछ भी न मिल चुका हूं तो अब इस चैनल के लिए इसमें बैटके में वीडियो बनाने वाला हूं और साथ में और बेंच भी लेकर आए थे और साथ में चार खुर्सी भी लेकर आए थे वो सब दिखा दूँगा चलो तो अब घर भी दिखांगा लेकिन उससे पहले ना क्या कुछ कुछ लेकर आए थे वो सब दिखाते है पहले है तो वह वाला खुर्सी इधर रखा हुए है आप सब देख पाए रहा हूंगा तो यह रहा इसमें चार कुर्ष आए तो यह रहा आपना रानी जहां पर मैं गुमता हूं और साथ में यह जो बेंच आप देख पा रहे हो यह जाही है सोरी का समय बुल किया था और एक टेबल है यह लेके आया तो इतना ही लेकर आया और बाकि कुछ लेकर नहीं आया और जितने भी मैंने लेके आये थे वो सब दिखा दे आप सबको तो आप भी मैं अपना home tour कराता हूँ है ना अपना गर दिखाता हूँ मैं कापर और कैसे रहता हूँ तो सबसे पहले तो मैं यह गर दिखाने चाहओंगा मैं सब कुछ details में दिखाऊंगा काईश तो यह रहा यह मेरा घर जहाबर में रहता हूँ अपना room इदारी है और अंदर चलते हैं अंदर चलके मैं दिखाता तो अंदर आते हैं मैंनलो यही मेरा studio जहाबर मैं बीडियो बन दो बच्चे लोग एक की नाम है रोहन और एक का नाम है सन अंधि अर्टंप करूंगा लेकिन इस बीडियो में नहीं गाइज बाकि और नेक्स बीडियो में में सब्सक्राइब करूंगा उसका तबी यह रहा एंग जाए यहापर उर्मी के मम्म्म पपा और और मेरे साला अर्शन हो रहता है तो यह रहा एक गाड़ी और यह रहा स्कूटी इस स्कूटी करना अभी भी फाइनल्स चल रहा है तो कम्प्लिट नहीं हुआ अंदर का व्यू तुम्हें दिखाने सरम लगता है गार इस थोरा क्यूंकि इस प्रकार का है बहुत कच्रापर आ नहीं को मिलेगा मेरा गर और बैक साइट से देखने जाओ तो यह रहा गाइस यह लग्री है हम लोग आभी भी लग्री से बनाके खाता हूं तो रहा मुर्गी का गर जहां पर आम लोग मुर्गी पलते उसका गर और साथ में उदर भी लग्री रखा हुआ है और अभी मैं गड़ दिखाता हूं जहां पर हम लोग खाना उना बनाते हैं है ना सब्जी रसोई बोलने जाओ तो अपना रसोई दिखाता हूं तो यह रहा रसोई तक जाने का गैद है इधर देस रखा हूँ है दाइनिंग लेकिन इसमें कोई बैटके खाना काता नहीं है यह सरकर की तरफ से देने वाला कुछ फिल्टर थे उतना खास नहीं है और सब्सक्राइब अपना रसोई भी खच्रा परा हूँ है यह रहा इसमें पानी और फ्लेट वगेरा रखने के लिए इसे बनाया है डेशी स्टाइल में यह रहा अपना आचार तो अभी बाहर चलके बाहर से दिखा देता हूँ आप सबको यह रहा गाइस अपना किचन इधर पता नहीं सुबे सुबे से इसे चिला रहा है गाव में ना बेकरण म्य एक्षा से देने नहीं पड़ता है गाइस बेकरण म्यूजिक आपने बन जाता है यह लक्रे इधर भी लक्रे पर आए तो इतना ही है गाइस यह सब तो आप देख सकते हो यह सब सुपारी है जो हमने लगाए है अब बड़ा बड़ा हो रहा है तो आभी दो तीन साल के अघने जाते हुआ पानी पीते हुआ इधर ना बहुत आई रहन नासता ने पाणा जाता है तो इसलिये फिल्टर करके नहाने और पीने पड़ता है जिस्तके भालु और में रहले हिश बता यहीरा रखकाय के हम दोग यह इस प्रकर से फिल्टर करतां इधर रहें और तो दोस्तों आप सब देख चुके हूंगे मेरे गार आप फिलाल नस्ता खा लेटाओ अब पहले चाई तो मेंने फेली फेली तो अभी चाहल फ्राइए किया तो फेले खाएंगे तो यह रहा दोस्तो चाहल प्राइए कर ले और बाकि यह रहा चतनी शुकान मचली का चतनी बाकि डोनों बच्चे तो खा चुके यह इदर उर्मी भी खा रहा है देख सकते हो यह ना मेरे से पहले खा जाते हूं मेरे गजख चुर के तो दोस्तों को आप सब मेरे इस बीडियो को पसंद आया होगा तो पसंद आया हो तो प्लेस लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूले गाइस तो ठैंक यू सो मच